हेलो थ्री एंड फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होगा, आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो चलो फटाक से लाइक से सब्सक्राइब कर दो चैनल पे। सब्सक्राइब का बटन जो तुमको दिख रहा होगा वो अगर लाल कलर से है तो उसे सफ़ेद कर दो, और अगर सफ़ेद कलर से है तो don't touch this button bro, वो खतरनाक है, उसे मत छूना। बेल आइकन को ऑन करके रखना ताकि घंटी बजती रहे तुम लोग के मोबाइल की, और अगर ऑन है तो बहुत सही, तुम समझदार प्राणी हो। कान में ईयरफोन घुसेड़ लो, चद्दर मुंह तक तान लो, चलो अपन चलते हैं नोबल पे। तो जो पिछला एपिसोड था वो काफ़ी शानदार था, ऐसा मैं हमेशा कहता हूँ, और बेकार नोबल भी तुमको चिपका देता हूँ। खैर, हम लोगों ने देखा था नोबल में जोयान का ब्रेक थ्रू छोड़कर सब कुछ। हाँ, तुम लोगों ने क्या सोचा? मैं कहूँगा जोयान का ब्रेक थ्रू देखा था, घंटा नहीं देखा हम लोगों ने। तो होता कुछ ऐसा है कि जोयान अपने फाइटिंग गॉड पे ब्रेक थ्रू के बाद योहाइनस से मिलता है, ठीक है। तो योहाइनस से मिलने के बाद जोयान ने काफ़ी कुछ देख लिया था, एशियन टेम्पल और अलग अलग जगह। इसके बाद जो यान वापस अपने प्रेजेंट टाइम पे लौट आया था। दूसरी तरफ जोयान ने जो जो कुछ फील किया था वही सब कुछ चैनली ने फील किया था, यूनियन ने फील किया था, चूलिंग और यूनियन ने। उन्हें लग रहा होता है कि जॉन बस वही उनके साथ था, लेकिन उन सभी को लग रहा था कि यह सपना है, बट यह सपना नहीं है, जॉन ने उन्हें सच में ठोकना है। यूनियन को भी ठोकेगा मतलब, हालांकि वो अभी दूर है। खैर, फिर हम लोगों ने देखा होता है एशियन टेम्पल को। एशियन टेम्पल पे क्वीन जिया जंगुई को देखकर हैरान होती है कि यह कौन सा बंदा है जिसके सामने आसपास की लड़कियां दीवानी हुई फिर रही हैं। दूसरी जिया जंगुई तो लड़कियों की लूट रहा होता है, क्या तारीफें यार, तारीफें लूट रहा होता है, हमेशा गंदा नहीं सोचा जाता, बस ये ठरकी इंसान अपना गंदा शौक ना पूरा करे। देन हम लोगों ने देखा हुआ होता है कि क्वीन बताती है कि ऑब्वियसली उस ट्राइब के हैं जिस ट्राइब का मुझे नाम भूल चुका है। देन हम लोग देखते हैं जो यान को, जिसका जो स्टार सी होता है वो डिस्ट्रॉय होने लगता है, जो देखकर सभी लोग मतलब चैंग क्वी काफ़ी खुश होता है कि है गया खत्म, मर गया, टाटा बाय बाय। लेकिन तभी जॉन की बॉडी में अचानक ही स्टार सी फिर से कंडेंस होता है, जो पिछले से दो गुना होता है, लेकिन स्टार्स की क्वांटिटी घट गई होती है और वो पाँच हज़ार से दो हज़ार हो गए होते हैं। हालांकि क्वालिटी मैटर करती है, क्वांटिटी मैटर नहीं करती। पहले एक टैंकर पाँच हज़ार लीटर पानी को भर सकता था, तुमने पाँच हज़ार भर लिया, लेकिन अब टैंकर पचास हज़ार लीटर पानी भर सकता है, भले दो ली-, दो हज़ार लीटर ही भरा हुआ है। आगे चल के तुम कितना भी भर लेना, टैंकर की साइज बड़ी है ना, बस यही मायने रखता है। वही मैंने एपिसोड भी ऐड किया था। अच्छा, एपिसोड तो आगे ऐड किया था जहाँ पे एम्परर तियानझेंग कहते हैं यहाँ जॉन के फ्रेंड की सोल है, जो सुनकर तो जो, जो यूली कहती है कहाँ पे है, मुझे उसके पास जाना है, और वहां चली गई होती है और वहां एपिसोड मैंने ऐड किया था। तो यह एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में सीन वापस से फाइटिंग गॉड अलायंस पे आ जाता है, जहाँ का सीन काफी लाइवली होता है। जिसके बाद एक आवाज आती, ओह तो इतनी चहल पहल है यहाँ पर। और लगभग एक हफ्ते के बाद नाइन्थ वॉल्केनो से एक फिगर काफी इत्मीनान से बाहर आती है और इतनी सारी फिगर्स को देखकर वो काफी हैरान होता है। जिसके बाद जुआन तुरंत ही कहता है जिए इन सभी का इंट्रोडक्शन दीजिए।
ताकि हमें पता चल सके किन से बात करनी है, किन से मुलाकात करनी है और किन से मुक्का लात करनी है। जो सुनकर जी तुरंत ही आगे आते हुए जो यान को ग्रीट करती है, लेकिन तभी जॉन की नजर पड़ती है हान सेंग के ऊपर, जो अपनी चोटों को ठीक करने के लिए क्रॉस लेग करके बैठा हुआ होता है। जॉन की भौहें और पारा दोनों चढ़ गया होता है और चांग कुई का दिल धक धुक धक धुक, भाई धुक धुक होने लगी थी इसकी। तभी जी ये कहता है ये लिंग लियांग आर्मी है जो डिप्टी लीडर काओ को के अंडर में आती है और ये हेवनली आर्मी है जो कि डिप्टी लीडर जिन बुए के अंडर में आती है। आप लोग कहते हैं ना ये डिप्टी लीडर कितने सारे फाइटिंग गॉड अलायंस के अंदर, फाइटिंग गॉड अलायंस के अंदर काफी सारी फैमिलीज हैं और ये उन फैमिलीज के लीडर हैं जिन्हें फाइटिंग गॉड अलायंस में डिप्टी लीडर कहा जाता है, ठीक है। Am I correct three and family, जिन लोगों ने नोबल पढ़ रखी है। जे की बात को सुनकर जॉन अपना सिर हिलाता है और लिंग कुआन और चांग कुई की तरफ देखता है और फिर उन्होंने इग्नोर मारकर जॉन हानसेन के पास पहुंच जाता है और हानसेन के कंधे को थपथपाते हुए तुरंत कहता है ब्रदर हानसेन आपकी चोट कैसी है। जो देखकर हानसेन अपनी आंखें खोलता है और अजीब तरीके से स्माइल करता है और तुरंत ही कहता है वो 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 कुछ भी सीरियस नहीं है, मैं, मैं, मैं एकदम ठीक हूँ। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है अगर आप ठीक हो तो क्या आप खड़े हो सकते हो। यहाँ हानसेन और जिये दोनों ही हैरान होते हैं। दूसरी तरफ लिंग कुआन और चांग कुई के चेहरे पर भी काफी हैरान इंप्रेशन आ जाते हैं। तभी हानसेन अपने सिर को हिलाते हुए तुरंत ही खड़ा हो जाता है, लेकिन ऑब्वियसली उसके चेहरे पर काफी ज्यादा पेन वाले इंप्रेशन होते हैं, यानी कि उसकी जो चोट थी पूरी तरीके से ठीक नहीं हुई थी क्योंकि उसे काफी सीरियस इनर इंजरीज आई थी। तभी जान कहता है ऊपर देखो और यहाँ बताओ किसने तुम्हें मारा है। और जान के चेहरे पर एक स्माइल होती है, साथ ही जान का हाथ है हान सेन के कंधे पर होता है उसे सहारा देने के लिए। तभी अचानक पीछे से आवाज आती है, योहानेस जियोफेंग, मैं चांग कुई हूँ, डिप्टी अलायंस लीडर जिन बुए के अंडर मैं यहाँ पर आया हूँ। हालांकि दिल ही दिल में ये जॉन को गालियां दे रहा होता है लेकिन सामने नहीं दे सकता था, औकात नहीं थी ना। तभी जॉन ये सुनते ही थोड़ा सा हैरान होते हुए चांग कुई की तरफ देखता है और इसके बाद हान सेन से कहता है क्या ये वही है। ये सुनकर तो चांग कुई चौंक गया होता है कि बंदा इग्नोर मार रहा है हमें, ओह एटीट्यूड, लेकिन घंटा कुछ नहीं उखाड़ सकता था। भले ही उसने अपने बाप का नाम बता के जिन बुए बोलकर जोयान को दबाने की कोशिश की हो, जोयान ने सुना तक नहीं था, साथ ही सुना तो दूर, जोयान ने इग्नोर भी मार दिया था और बोल रहा था कि यही है क्या। तभी हान सर की भी कमिटेड आंखें चांग कुई की तरफ देखती है, लेकिन उसके इंप्रेशन थोड़ा सा उदास होते हैं। लेकिन जोयान समझ जाता है कि हान सेन का मतलब क्या था, इसलिए वो हान सेन के कंधे को थपथपाता है, जिसके बाद वो कहता है ब्रदर हान सेन आप अपने घावों को ठीक करिए, वैसे भी जिसने आपको टच किया अगर उसे इसकी कीमत चुकाने का मैं एक मौका दे सकता हूँ, वरना उसे मार दिया जाएगा। जोयान की आवाज फुल दबंग होती है, ना डर ना कोई और प्रॉब्लम। जिसके बाद जॉन का और उसकी बॉडी से अनलित होता है और पूरा का पूरा माउंटेन एकदम पीक साइलेंट हो जाता है। और ये ऑब्वियसली कोई पावर फोर्स नहीं थी, बल्कि ये एक आपका ऑरा था जो कि आपका बॉडी प्रेशर भी कहा जा सकता था, जो कि आपकी अपनी एक दबंग पावर थी। हालांकि तभी चांग कुई तुरंत ही जॉन को ग्रीट करते हुए माफी मांगते हुए कहता है योहानेस जियोफेंग कृपया शांत हो जाए, इस जर्नी का मेरा मोटिव केवल डिप्टी अलायंस लीडर जिन बुए द्वारा दिए गए ऑर्डर को फॉलो करना था। मुझे उम्मीद नहीं थी कि इन्हें चोट पहुंचाने पे आप इतना नाराज होंगे। लेकिन तभी जॉन नाराज होते हुए कहता है, क्या डिप्टी लीडर जिन बुए ने तुम्हें मेरे लोगों को मारने का ऑर्डर दिया था? जॉन की आंखों में तो फुल किलिंग इंटेंट हो रहा होता है, जो देखकर वो तुरंत कहता है, नहीं नहीं, डिप्टी लीडर जिन बुए ने जो ने जो फेंग को इनवाइट किया है। चांग को यहाँ पे काफी झिझक रहा होता है। उसे उम्मीद नहीं थी कि वो एक ऐसे मास्टर से मिला जिससे उलझना आसान नहीं था। हालांकि वो जो यान, हालांकि वो हानसेन की पोजीशन से तो नहीं डरता था, लेकिन क्योंकि जो यान एक स्ट्रॉन्ग सक्सेसर था और फाइटिंग गॉड अलायंस में हर कोई जानता था कि उनकी पोजीशन और स्पेशल अथॉरिटीज क्या होती है, इसलिए कोई भी आसानी से जॉन को छेड़ नहीं सकता था। उसे पता था कि अगर वो जोयान से लड़ेगा तो भले उसके पीछे जिन बुए हो, सक्सेसर से फाइट करने के चक्कर में उसे मार दिया जाएगा और अगर मारा ना जाए तो उसकी चमड़ी तो उधेड़ ही ली जाएगी। तभी जॉन तुरंत ही कहता है, यहाँ आओ, और चांगकुई को अपने पास बुलाता है। जो देखकर तो चांगकुई का दिल जोरों से धड़क रहा होता है और अपने दिल में वो अलग अलग अंदाजे लगाने लगता है। हालांकि क्योंकि जॉन का ऑर्डर था वो ऑब्वियसली इसे इग्नोर नहीं कर सकता था, इसलिए उसे जॉन के पास आना पड़ता है। साथ ही वो तुरंत ही कहता है, युआन जोफेंग, चांगकुई आपसे माफी मांगता है। हालांकि वो अभी पास आया था, उसने तक कहा ही था कि जॉन तुरंत अपने हाथ को उठाकर एक तड़ाक चमाटा बजाता है। साथ ही ऑब्वियसली थप्पड़ डिवाइन कुई से भरा हुआ होता है, जिससे चांगकुई की पूरी की पूरी बॉडी उड़ते हुए दूर तक गई थी। दूसरा लिंकवन जो ऊपर था अपनी हंसी को रोक नहीं पाता और जोर जोर से हंसने लगता है। दूसरा चांगकुई को अपनी बॉडी को स्टेबल करने से पहले लगभग सौ कदम तक पीछे हटना पड़ा था। चांगकुई की आंखें बिल्कुल खून से लाल हो गई थी, लेकिन इस टाइम बेचारा फिर से चांगकुई की तरफ देखता है और तुरंत ही कहता है, यहाँ आओ। चांगकुई का गुस्सा तो सातवें आसमान पे था, लेकिन बेचारा ऑब्वियसली जॉन के ऊपर अटैक नहीं कर सकता था, इसलिए शांति से फिर से जॉन के पास आता है। हालांकि तभी जॉन कहता है, मुझे नहीं पता कि तुमने हानसेन को चोट क्यों पहुंचाई और मैं इसका रीजन भी नहीं सुनना चाहता। जिसके बाद जॉन फिर से अपने हाथ पे देखता है और चांगकुई को एक जोरदार थप्पड़ फिर लगाता है। हालांकि हर बार जब थप्पड़ की आवाज आती, जिए डर से अपने चेहरे को पीछे कर लेती और अपने सिर को सिकोड़ लेती थी। साथ ही यहाँ पे जो सोल्जर्स थे सभी के चेहरे पर अलग अलग इंप्रेशन होते हैं। इनमें से कुछ खुश थे तो कुछ गुस्से से भरे हुए थे। कुछ के हाथों में तो उनके वेपन्स एक्टिवेट थे, लेकिन ऑब्वियसली वो फाइट नहीं कर सकते थे क्योंकि चांगकुई ने ऑर्डर नहीं दिया था। जिसका तड़ाक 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 तीन चार बार आवाज आती है। चांगकुई का पूरा चेहरा सूज गया होता है। जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है, ठीक है, इस बार मैं तुम्हें छोड़ता हूँ। तुमने किस अलायंस लीडर के बारे में बात की थी? जो देखकर चांगकुई फिर से वापस आता है और, और उदास इंप्रेशन के साथ कहता है, डिप्टी लीडर जिनबुए। साथ ही इस टाइम पे उसकी आवाज और ईगो तुरंत ही साइड में हो गया था और काफी पोलाइटली वो बोल रहा होता है। तभी जॉन ध्यान से इस नाम को सुनता है और उसकी भौहें सिकुड़ जाती है। वो खुद से ही कहता है, जिन बुए। ये नाम पहली बार नहीं था जब जो यान ने ये नाम सुना था और इसके बाद जॉन को याद आता है कि उसने ये नाम कहाँ सुना और उसे थंडर गॉड याद आते हैं, जिसे जिन बुए ने फंसाया था, जिनके कारण उनकी बॉडी में डेमोनिक पर्सन एक्टिवेट हुआ था और उनकी इस तरीके से मौत हुई थी। साथ ही उनकी डेथ से पहले थंडर गॉड ने जॉन से उनका बदला लेने के लिए और जिन बुए को मारने के लिए कहा था। जॉन ने कभी भी नहीं सोचा था कि जिन बुए वास्तव में फाइटिंग गॉड अलायंस में डिप्टी लीडर है, जिसका मतलब है कि उसकी पावर ऑब्वियसली अनट्रस्टेबल होगी। जिसके बाद जॉन तुरंत कहता है डिप्टी लीडर जिनबुए ने क्या कहा था, आप मेरे साथ क्या करना चाहते हैं? जोयान की बात को सुनकर चांगकुई तुरंत ही अपने सिर को हिलाता है। तभी एक आवाज आती है, योहाइनेस जोफेंग काओ को डिप्टी लीडर योहाइनेस से बात करने की उम्मीद करते हैं। और ये दूसरा पर्सन ऑब्वियसली लिन कुआन था जो जोयान को प्रणाम करता है। तभी चांगकुई अपने सिर को लिन कुआन की तरफ देखने लगता है घुमाकर। तभी जोयान कहता है क्या मैं यह पूछने की उम्मीद कर सकता हूँ कि मुझे दोनों डिप्टी लीडर इनवाइट क्यों कर रहे हैं, इससे दोनों लीडर्स का क्या मतलब है? हालांकि जोयान अभी यहाँ पे किसी को नहीं देखना चाहता था, लेकिन अपनी पावर के साथ वो केवल यहाँ पे अपने से पावरफुल लोगों की बात ही सुन सकता था। तभी लिन कुआन जोयान से कहता है डिप्टी लीडर ने हमें केवल योहाइनेस को इनवाइट करने का ऑर्डर दिया था, लेकिन उन्होंने इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा। साथ ही जॉन का सामना करते हुए वो काफी ज्यादा रिस्पेक्ट से भरा हुआ था और ऑब्वियसली जॉन ने इन सभी चीजों पे ध्यान दिया था। साथ ही लिन कुआन ने चांग कुई के मामले में जोयान के डिसीजन और पेशेंस को देखा था, जिसके कारण लिन कुआन के दिल में योहाइनेस जोयान को लेकर ऑब्वियसली तारीफ काफी ज्यादा बढ़ गई थी। तभी जॉन तुरंत अपने हाथ को लहराते हुए कहता है वास्तव में तो इस मामले में आप दोनों जनरल वापस जाइए और मुझे बताइए कि आखिरकार उन्होंने क्यों मुझे बुलाया है, उसके बाद मैं आप लोगों के साथ जरूर चलूंगा। जो सुनकर तो लिन कुआन और चांग कुई दोनों का ही चेहरा बदल जाता है। वो तुरंत ही कहता है डिप्टी लीडर को रिजेक्ट, इस तरीके की पावर और बिहेवियर नाइन्थ हेवन के पैलेस मास्टर का, यहाँ तक कि फर्स्ट हेवन का पैलेस मास्टर भी ऐसा नहीं कर सकता। उसे उम्मीद नहीं थी कि जन जो कि इतना वीक था सीधे इतने हाई लेवल के ऑर्डर को रिजेक्ट कर देगा। तभी लिन कुआन तुरंत कहता है योहाइनेस जोफेंग, मुझे डर है कि यह गलत होगा, आप डिप्टी लीडर्स के ऑर्डर्स को ऐसे ही रिजेक्ट नहीं कर सकते। उसे अच्छे से पता था कि अगर वो जोयान को इनवाइट नहीं करता तो काओ को काफी ज्यादा नाराज होंगे। साथ ही जोयान ने चांगकुई को कई बार थप्पड़ मारे थे, वो भी अपने दुखते गालों को छुपाता और इसके बाद जोयान को ग्रीट करते हुए कहता है योहाइनेस जोफेंग, मैंने आपको पहले भी कई बार नाराज किया है, लेकिन आप अलायंस डिप्टी अलायंस लीडर के ऑर्डर्स को बिल्कुल अनफॉलो नहीं कर सकते और अगर आप हमारे साथ नहीं जाते तो हमारी जान खतरे में पड़ जाएगी। हालांकि डिप्टी लीडर काओ को नाराज हो सकते हैं, लेकिन एक बार जिनबुए नाराज हो गए तो कितने लोगों की जान जाएगी। चांगकुई की तो आंखें कांप रही होती हैं। तभी जोयान तुरंत कहता है ठीक है तो फिर मुझे बताओ दोनों डिप्टी लीडर्स में मुझे किसकी डिसरिस्पेक्ट करनी चाहिए। और ऐसा कहते हुए जोयान चांगकुई और लिंग कुआन की तरफ देखता है, क्योंकि ऑब्वियसली ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी, किसी एक को चुनने का मतलब था कि दूसरे की डिसरिस्पेक्ट। तभी लिंग कुआन और चांगकुई एक साथ कहते हैं बेशक डिप्टी लीडर काओ को, बेशक डिप्टी लीडर जिनबुए। और इतना कहने के बाद वो एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं और माहौल स्ट्रेसफुल हो जाता है। दोनों भी इस मामले में कोई भी हार मानने वाला नहीं था, ना ही कोई आदेश दे सकता था। हालांकि फाइटिंग गॉड अलायंस के अंदर हेवनली आर्मी पावर के मामले पर पहले रैंक पर थी, इसलिए वो तुरंत ही कहता है योहानेस जोफेंग, आपको समझना चाहिए कि जब तक आप एक स्ट्रॉन्ग सपोर्टर चुनते हैं तो आपको स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड वाले पर्सन को चुनना चाहिए। जो देखकर जो तुरंत ही कहता है ओह तो क्या ऐसा है, मुझे डर है कि डिप्टी लीडर जिनबुए ये कहने की हिम्मत नहीं करते होंगे कि वही सबसे स्ट्रॉन्ग है या वही नंबर वन है। तभी लिंकुआन तुरंत ही कहता है क्या आप हमारी लैंगयान आर्मी को सीरियसली नहीं लेते। यहाँ ये दोनों एक दूसरे के ऊपर वेपन निकाल कर फाइट करने के लिए तैयार हो गए होते हैं। तभी जोयान तुरंत कहता है, मुझे ये मत बताओ कि मामला क्या है। अगर ये मामला इतना सीरियस है तो सबसे खराब सिचुएशन में आप दोनों को चले जाना चाहिए और तुम दोनों किसी को नाराज नहीं कर रहे हो, ये मेरी गलती है। उन्हें बोलो कि मुझे अभी कल्टीवेट करना है और इस जगह को बर्बाद मत करो। जोयान ने जब देखा था कि ये दोनों लोग यहाँ पे हार मानने को तैयार नहीं थे तो वो थोड़ा सा एम्बेरस होता है। साथ ही जोयान ने पहले ही कैलकुलेट कर लिया था कि जब से वो फाइटिंग गॉड अलायंस के अंदर एंटर हुआ है उस पर निगरानी रखी जा रही है। और जब उसने अपनी बॉडी में 5000 स्टार्स को कंडेंस किया था तो इसने हाई लेवल के लोगों का भी ध्यान अट्रैक्ट किया था। और यह भी पॉसिबल है कि ये दोनों डिप्टी लीडर उसे अपने साथ मिलाना चाहते हैं। बेशक ये सिर्फ जो यान का अंदाजा था, क्योंकि उसे पता था फाइटिंग गॉड अलायंस के अंदर चीजें उतनी भी इजी नहीं है जितनी ये दिखती है। जिसके बाद जॉन तुरंत कहता है, मेरी बात सुनो, तुम दोनों को ही वापस जाना चाहिए। जिसके बाद जॉन तुरंत ही अपने हाथ को हिलाकर इन्हें बेदखली का आदेश जारी करा देता है, जो देखकर लिंकुआन और चांगकुई दोनों ही हैरान हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर जुआन नहीं जाता तो वो जो यान को फोर्स नहीं कर सकते थे, और अगर जुआन ऑर्डर को अनफॉलो करता है तो चीजें और भी बिगड़ सकती थी। इसलिए लिंकुआन और चांगकुई एक दूसरे को देखते हैं। उन्हें इस सिचुएशन की उम्मीद तो बिल्कुल नहीं थी, वो केवल जोयान को ग्रीट करके पीछे ही हट सकते थे। हालांकि तभी एक आवाज आती है, लड़के तुम स्ट्रांग नहीं हो, लेकिन तुम्हारा बिहेवियर बुरा नहीं है। इस समय जैसे ही आवाज आती है, इसे सुनकर तो चांगकुई डर कर घुटनों के बल बैठ जाता है। बैठ नहीं जाता भाई, उसके घुटने ही बिल्कुल सॉफ्ट हो जाते हैं, जैसे कि उसमें पावर ही ना रह गई हो। जिसके बाद एक फिगर धीरे धीरे एयर के बीच में दिखाई देती है, जिसके हाथ उसके पीठ के पीछे होते हैं और पर्पल गोल्ड के कपड़े उसने पहने हुए होते हैं। सिर पर एक गोल्डन क्राउन होता है और बॉडी ऑरा काफी स्ट्रॉन्ग। तभी गोल्डन आर्मी चिल्लाते हुए कहती है, डिप्टी लीडर जिनबुए आपका वेलकम है। चांगकुई तो अपने सिर को नीचे करके बैठा हुआ होता है, साथ ही उनके ऑर्डर को बिल्कुल भी रिजेक्ट करने की उसकी हिम्मत नहीं हो रही होती। साथ ही वो अपनी आंखों को भी बचा रहा होता है। तभी जिनबुए तुरंत ही कहते हैं, तुम्हारा चेहरा इतना सूजा हुआ क्यों है? जो देखकर चांगकुई हैरान रह जाता और कुछ देर तक कुछ नहीं बोलता। जो देखकर जिनबुए तुरंत ही कहता है, क्या तुम गूंगे बहरे हो गए हो? मैं तुमसे पूछता हूँ तुम्हें किसने मारा? उनका गुस्सा फूट पड़ा होता है और वो काफी स्ट्रिक्टली चिल्लाते हैं, जो देखकर चांगकुई जो कि इतना डरा हुआ था और घुटनों के बल बैठा हुआ होता है, अपना सिर उठाते हुए कहता है, यो हाइनेस जो फैंग, उन्होंने मारा मुझे। चांगकुई की आंखें कांप रही होती है और आवाज भी। तभी उसकी बात के एंड होते ही जिनबुए जो यान की तरफ देखते हैं और उसके इंप्रेशन तुरंत ही बदल जाते हैं। चेहरे से गुस्सा गायब हो गया होता है और एक उदास स्माइल उनके चेहरे पर होती है, जो देखकर वो तुरंत ही कहता है, यो हाइनेस जो फैंग, आप वास्तव में काफी रिच हैं, आप लोगों को बिना काइंडनेस के पीटते हैं। साथ ही जिनबुए के वर्ड्स में ना तो तारीफ थी और ना ही डिसरिस्पेक्ट। तभी जॉन कहता है, आपको डिप्टी लीडर जिनबुए होना चाहिए, आपको अपमानित करने के लिए वास्तव में खेद है। आपके लोगों ने पहले मेरे लोगों को मारा, अगर मैं नहीं करता उसके किए की भरपाई तो क्या ये मेरे भाई के लिए बुरा नहीं होता? और ऐसा कहते हुए जॉन तुरंत ही उन्हें रिस्पेक्टेडली ग्रीट करता है, जो देखकर वो तुरंत ही कहते हैं, ये सही है, आपने अच्छा काम किया।
मैंने चांगकुई से केवल आपको बुलाने के लिए कहा था, मैंने उससे ऐसा करने के लिए कभी नहीं कहा कि वो आपको पीटे या किसी और को। जिसके बाद जिन बुए अपने हाथ को उठाते हैं और एक पावरफुल फोर्स के साथ वो चांगकुई के ऊपर अटैक करते हैं, जो सीधा ही माउंटेन से जाकर टकराता है। जिंदा था या मर गया कोई पता नहीं। दूसरा टेन थाउजेंड हेवनली सोल्जर्स जब ये सीन देखते हैं, उनकी आंतें गुर्दे फेफड़े बाहर आ गए होते हैं बॉडी के। आत्मा किनारे पे खड़े होकर देख रही होती है, मैं पहले बॉडी के बाहर आ चुकी हूँ, तुझे मरना है अभी मर जा। जिसके बाद जिनबुए उसे मारते हुए कहता है, यो है जियोफेंग, क्या कोई और है जिससे आप मेरे लोगों में से अनसेटिस्फाइड है? मैं बस उसे अभी मार डालूंगा। तभी जन कहता है हाँ। तभी जिनबुए तुरंत कहता है ओह कौन है फिर वो ब्रदर? जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है आप, और जिन बुए की तरफ इशारा करता है, जो देखकर न केवल जिन बुए बल्कि यहाँ पे सभी लोग काफी हैरान होते हैं। सभी की हार्ट बीट रुक गई होती है और सभी जिन बुए की तरफ देख रहे थे। तभी जिन बुए भी अपने चेहरे को नीचे कर लेता है और उसके चेहरे पे एक स्माइल दिखाई देती है, जो कि पहले तो स्माइल थी लेकिन धीरे धीरे एक वाइल्ड स्माइल में बदल जाती है और ये हंसी ऑब्वियसली नाइन्थ माउंटेन में फैल जाती है। दूसरे जुआन पहले भी शांत था, अभी भी शांत रहता है और शांति से ही जिन बुए को देख रहा होता है। वो तुरंत ही कहता है लड़का अगर मैं ऑनेस्टली कहूँ तो पूरे फाइटिंग गॉड लाइफ की तो बात ही छोड़ो, वाइट सी के अंदर भी ऐसे कई लोग नहीं है जिसने मुझसे हजारों सालों में इस तरीके से कभी बात की हो। तुम काफी ब्रेव हो, सचमुच हजारों सालों में तुम पहले पर्सन हो जिसने ऐसा करने का साहस किया। और ऐसा कहते हुए जिनबुए हंसते हुए जॉन की तरफ अंगूठा दिखाते हुए उसकी तारीफ करता है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है क्या आपने रिजल्ट के बारे में कभी सोचा है? और इसके बाद वो बिल्कुल बेजान आंखों के साथ जॉन को देखता है। तभी जॉन अपने कंधों को उठाते हुए कहता है अगर डिप्टी लीडर ग्रेटफुल है तो हो सकता है वो मुझे जाने दे या हो सकता है वो मुझे मार डाले। जॉन ने पहले से ही दोनों रिजल्ट के बारे में सोच लिया था। तभी जिनबुए तुरंत ही कहता है तुम्हें कितना यकीन है कि मैं तुम्हें नहीं मारूंगा। साथ ही वो जॉन के इंप्रेशंस को काफी इंटरेस्टिंग तरीके से देख रहा होता है। तभी जॉन कहता है ऑनेस्टली अगर मैं कहूँ तो मैंने वास्तव में इसमें बिल्कुल भी नहीं सोचा है। साथ ही जिन बुए का सामना करते हुए जिसका फाइटिंग गॉड लाइफ में हर कोई सम्मान करता था, जॉन वहां पे खड़ा होकर उनकी इतनी बेइज्जती कर रहा होता है कि आसपास के लोग बिल्कुल मरे हो मच्छर की तरह बैठे हुए होते, उन्हें डर था कि उनका गुस्सा उन पे ना निकले। जो देखकर जिन बुए हंसते हुए कहता हाँ हाँ वास्तव में इंटरेस्टिंग। और वो एक पावरफुल ऑरे को अनलेस करते हैं, मानो लगभग दस हजार पाउंड का, जो किसी को भी झुकने पर मजबूर कर दे और पूरे स्पेस को कुचलने की पावर रखता हो। साथ ही इस स्ट्रॉन्ग प्रेशर के कारण जॉन का दिमाग फटने लगता है और घुटनों में काफी दबाव उसे फील हो रहा होता है। और जिन बुए ने ऑब्वियसली जॉन को उसके सामने घुटने टेकने के लिए मजबूर करने के लिए ऐसा किया था। तभी जॉन अपने सिर को ऊपर उठाता है और चेहरे पे एक खतरनाक स्माइल होती है। उसके घुटने थोड़े मुड़े हुए होते लेकिन जॉन ने घुटने टेके नहीं थे। उसके दांत जॉन ने जबड़ों को जकड़ रखा होता है तब तक जब तक कि उसके एक्यूपंक्चर पॉइंट से ब्लड तक नहीं निकलने लगता। और इस तरीके के दर्द के साथ जॉन की सिचुएशन की कोई उम्मीद भी नहीं कर सकता था कि कैसी होगी और कितनी दर्दनाक। जो देखकर जिन बुए तुरंत कहता है थोड़े जिद्दी हो, देखते हैं कितने टाइम तक टिक पाते हो। और ऐसा कहते हुए जॉन की तरफ स्माइल पास करता है जैसे वो जॉन को चिढ़ा रहा हो। और जॉन द्वारा बोले गए डिसरिस्पेक्टेड वे का बदला ले रहा हो। दूसरा एक्यूपंक्चर पॉइंट से बह रहे ब्लड के कारण जॉन पूरी तरीके से लाल हो गया होता है। साथ ही जो यान अभी भी ना तो कुछ पूछ रहा होता है ना ही कुछ कह रहा होता है। तभी वो तुरंत कहता अगर आप मेरे हेवनली आर्मी में शामिल होने को तैयार है तो मैं आपको ये गारंटी दे सकता हूँ कि फाइटिंग गॉड अलायंस में आपको कोई चिंता नहीं होगी और मैं आपको कल्टीवेट करने के लिए अपर हेवन में जाने की इजाजत भी दे सकता हूँ। आपको यहाँ रहकर प्रॉब्लम से झेलने की कोई जरूरत नहीं। मैं आपको फाइटिंग गॉड अलायंस में एक स्ट्रॉन्ग पर्सन बनने के लिए ट्रेन भी कर सकता हूँ, लेकिन इसकी केवल एक ही शर्त है कि आपको मेरे लिए लॉयल रहना होगा और इसका वादा करना होगा। जिनवुए जुआन को देख रहा होता है और दिल में उसके काफी तारीफ होती है जुआन को देखकर, जो देखकर जुआन मुंह से खून को साफ करते हुए कहता है हाँ हाँ इंटरेस्टिंग, तो क्या आप सभी स्ट्रॉन्ग लोग अपने आसपास मौजूद लोगों से इस तरीके से सरेंडर कराते हैं? जो देखकर जिनवुए कंधे उठाते हुए कहता है बिल्कुल ये सही है, आप भी जल्दी मेरे सामने सरेंडर कर देंगे। स्ट्रॉन्ग लोगों की रिस्पेक्ट की जाती है, आपको इस रियलिटी को तो समझना ही चाहिए। लेकिन जॉन घुटने नहीं टेकता बल्कि सौ कदम पीछे की तरफ आ जाता है। आई I mean mean, पीछे की तरफ नहीं, जिनबुए के आगे की तरफ चलने लगता है, जिनबुए की तरफ, जैसे वो जिनबुए के क्लोज आ रहा हो। वो तुरंत ही कहता है डिप्टी लीडर जिनबुए, क्या आपको डर नहीं लगता कि आपके द्वारा दबाए गए ये लोग एक दिन स्ट्रांग हो गए और आपसे अपना बदला लेंगे? जॉन का चेहरा खून से भरा हुआ होता है और उसके सफेद दांत लाल हो गए होते हैं। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है इसके कंपैरिजन में आपको इस चीज को लेकर टेंशन में होना चाहिए कि कहीं आपको मांस के पेस्ट में ना कुचल दिया जाए। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है डिप्टी लीडर जिनबुए, अगर मेरे पास ऐसा दिन आता है तो मैं निश्चित तौर पर आपको मार डालूंगा। जॉन की आंखें खून से लाल हो गई होती है और वो काफी क्रुएल्टी से स्माइल करता है। जो देखकर जिनबुए तुरंत ही कहता है यू आर क्रेजी मैन, मुझे ये पसंद आया, मैं उस दिन का इंतजार कर रहा हूँ जब तुम मुझे मार सकते हो, लेकिन अगर अभी तुमने मुझसे दया की भीख नहीं मांगी तो मुझे डर है कि तुम अभी मर जाओगे। तभी उसी टाइम पे हवा में दो हवा के झोंके आते हैं और दो फिगर्स वहां पे अपेयर होती हैं, जिनमें से एक फिगर तुरंत कहती है डिप्टी लीडर जिनबुए कृपया काइंडनेस दिखाइए, और ये दोनों ही फिगर जिनबुए को झुकते हुए ग्रीट करती हैं। और ये दोनों नाइन्थ हेवन के गॉड एल्डर अंकल झोंग और बाई लिंग थे जो सेवेंथ हेवन में थे। तभी जिनबुए कहता है आप दोनों यहाँ क्यों हैं? जिनबुए हैरान था कि वो इस बंदे के लिए रिक्वेस्ट क्यों कर रहे थे। तभी गॉड एल्डर तुरंत ही कहते हैं डिप्टी लीडर जिनबुए, your highness जोफेंग काफी टैलेंटेड पर्सन है जो नाइन्थ हेवन पे अपेयर हुए हैं, प्लीज उनकी लाइफ को बख्श दे। और तुरंत ही उनके सामने घुटने टेक देते हैं। साथ ही वो खून से लथपथ जो यान को देखता है जिसके घुटने कांप रहे थे लेकिन उसने घुटने टेके नहीं थे। वो तुरंत कहता है डिप्टी लीडर जिनबुए, यहाँ कुछ गलतफहमी हुई होगी, कृपया काइंडनेस दिखाइए। बाई लिंग भी जोयान के लिए रिक्वेस्ट करता है और अपने घुटने टेक देता है। तभी जिनबुए जोयान की तरफ देखते हुए कहता है वास्तव में ये परेशान करने वाला है, दो लोग आपके लिए भीख मांग रहे हैं और आप इस बात को समझते ही नहीं। और ऐसा कहते हुए वो अपने सिर को खुजलाने लगता है और तुरंत ही कहता है क्या मैंने आप पे पर्याप्त प्रेशर नहीं डाला? और इतना कहने के बाद वो अपने प्रेशर को और बढ़ा देता है, जो देखकर तो जियान दर्द से चिल्लाने लगता है। और इस तरीके का पेन कोई ऐसा पेन नहीं था जिसपे जो यान अपने आप को और देर तक खड़ा रख सके। वास्तव में उसका जो ब्लड था और मांस था धीरे धीरे मेल्ट सा हो रहा होता है। और अगर थोड़ी देर और ये चला तो जान को पूरी उम्मीद थी कि वो मांस के मांस के पेस्ट में बदल जाएगा। तभी जिनवुए कहता अगर वो रिक्वेस्ट करता है मुझसे तो मैं उसे अभी जाने दूंगा, मैं भी परेशान हूँ कि ये इतना जिद्दी क्यों है। तभी अंकल जोंग तुरंत ही कहते हैं योहानिस जोफेंग कृपया डिप्टी लीडर जिनबुए से माफी मांगिए। यह बाइलिंग की भी आंखें कांप रही होती है और जान खून से लथपथ काफी क्रूएल और एम्बेरसिंग लग रहा होता है। दूसरी तरफ जो है तुरंत ही खून को थूकते हुए अपनी धुंधली आंखों के साथ बेहोश होने से पहले जिन बुए की तरफ देखता है और उसके चेहरे पर एक स्माइल होती है और इसके बाद वो जमीन पर गिरकर बेहोश हो जाता है। जो देखकर जिन बुए तुरंत ही कहता है ये बड़ा जिद्दी पर्सन है जो हार मानने के बजाय मर जाना पसंद करेगा। उन्होंने देखा था जो तब तक हार नहीं मानी थी जब तक वो कोमा में नहीं चला गया। जिसके बाद जिनबुए अपने हाथ को लहराते हुए तुरंत ही कहता है यहाँ आओ और योहाइनस को ले जाओ, हमें उसे एक अच्छा इलाज देना होगा, ऐसे टैलेंटेड पर्सन को डिस्ट्रॉय होने नहीं दिया जा सकता। कितने अफसोस की बात है। जब हेवनली सोल्जर जिनबुए के ऑर्डर को सुनते हैं तो तुरंत ही आगे बढ़ते हैं और जियान को घेर लेते हैं। दूसरा तरफ अंकल जोंग और बाई लिंग हैरान होते हैं, लेकिन तभी बीच हवा में घोस्ट सोल्जर्स अचानक ही आगे बढ़ते हैं और जॉन की तरफ बढ़ रही हेवनली आर्मी के ग्रुप को घेर लेते हैं और एक फिगर गुस्से से खड़ी होती है। ये कोई और नहीं बल्कि हानसेन था। हालांकि हानसेन बिल्कुल भी ठीक नहीं हुआ था, चेहरा पीला था क्योंकि इनर इंजरीज आई थी, लेकिन जॉन को खतरे में देखकर उसे जिनबुए द्वारा दूर ले जाने नहीं दिया जा सकता था। साथ ही हानसेन को अच्छे से पता था कि अकेले उसे तो छोड़ ही दो, पूरी की पूरी घोस्ट राइडर आर्मी भी जिनपुए के लिए कुछ भी नहीं है। लेकिन फिर भी हानसेन जोयान को लेकर बिल्कुल भी हिचकिचाहट नहीं दिखाता। उसने जोयान से वादा किया था कि वो जोयान के लिए लास्ट तक खड़ा रहेगा, तब तक जब तक कि उसकी जान नहीं चली जाती। तभी जिनबुए तुरंत ही कहता है उनमें से किसी को भी मत छोड़ना। जो सुनकर हानसेन तुरंत ही कहता है घोस्ट सोल्जर्स मेरी बात सुनो, उन सबको मार दो। हानसेन भी यहाँ पे काफी क्रूअल होता है। जिसके बाद टेन थाउजेंड हेवनली आर्मी और टेन थाउजेंड घोस्ट आर्मी के बीच में फाइट स्टार्ट हो जाती है। लेकिन इस टाइम पे लैंग्यान आर्मी भी एक के बाद एक पीछे जाकर घोस्ट आर्मी के पीछे खड़ी हो जाती है और ये देखकर जिनबुए तुरंत ही चौंक जाता है। तभी लिंग को तुरंत कहता है डिप्टी लीडर जिनबुए, डिप्टी लीडर काओ को की तरफ से मैं लिन कुआन आगे आया हूँ। और इतना कहकर वो आगे बोलने ही वाला था और इससे पहले कि वो अपनी बात को पूरा कंप्लीट कर पाता, जिनबुए अचानक ही रोगेट तरीके से इस्तेमाल करते हुए अपने हाथ को हवा में उठाता है और वाइड में एक हंड्रेड फीट की पावरफुल डिवाइन कुई से भरी हुई पाम कर क्रिएट होती है, जो तुरंत ही दड़दड़ाते हुए लिंग कुआन से जाकर टकराती है और एक बेहद तेज धमाके की आवाज आती है जो कान को बहरा कर देने वाली थी। और अनगिनत लोगों की नजरों के सामने लिंग कुआन ऑब्वियसली इसे रोकने में कैपेबल नहीं था, इसलिए वो टूटी हुई पतंग की तरह जाकर सीधा ही पहाड़ से टकराता है। उसकी बोन्स हड्डियां सब कुछ टुकड़े टुकड़े हो गई होती है। जिंदा था मर गया कुछ पता नहीं, पहाड़ी में केवल खून ही खून होता है। जिसके बाद जिनबुए तुरंत कहता है लैंग्यान आर्मी ये सभी बास्टर्ड्स हैं और उन्हें बिल्कुल सीरियस तरीके से देख रहा होता है। दूसरी तरफ यहाँ पे फाइट छिड़ गई होती है, ten thousand ghost soldier, ten thousand Langyan army soldiers Twenty thousand versus ten thousand heavenly soldiers बुरी तरीके से पहले जा रहे होते हैं, क्योंकि लैंगियान आर्मी ऑब्वियसली उसकी पावर काफी खतरनाक थी। देखते ही देखते ये जो हेवनली आर्मी होती है काफी ज्यादा इंजर्ड हो रही थी। आखिरकार क्वांटिटी का फायदा तो सभी को होता है, इसलिए हेवनली आर्मी हारने लगती है। जो देखकर जिनबुए भुएं चढ़ाता है और तुरंत ही उसके हाथ में डिवाइन कोई सोर्स कंडेंस होने लगता है और ऐसा लग रहा था एक हजार स्टार्स की पावर तो उसने एक ही बार में कंडेंस कर ली है, जैसे वो यहाँ पे आधे सोल्जर्स को मार देना चाहता था ताकि हेवनली आर्मी के लिए आसान हो सके। और लैंगियान आर्मी को देखते हुए जिनबुए एक्शन लेने वाला था, लेकिन इसके बाद ये सोचते हुए उसका टारगेट अचानक ही हानसेन की घोस्ट आर्मी हो जाती है। जिनबुए तुरंत ही कहता है मुझे भी नहीं पता था फाइटिंग गॉड अलायंस के अंदर ऐसे अलग अलग सोल्जर्स हैं, लगता है मुझे फाइटिंग गॉड अलायंस के लिए इसे साफ करना होगा। और इसके बाद उसका अटैक सीधा ही हवा से नीचे की तरफ जाने लगता है और एक पावरफुल पाम अटैक आसमान से नीचे वहां की तरफ गिरता है जहां पे घोस्ट सोल्जर्स थे। और इस अटैक के साथ बूम बूम की आवाज आती है और काफी सारे घोस्ट सोल्जर्स काफी इंजर्ड होते हैं, जो देखकर तो हानसेन की आंखों में खून उतर आया होता है। वो तुरंत ही कहता है डिप्टी लीडर जिनबुए, तुम बहन के घोड़े हो क्या? तुम इतने स्ट्रांग होकर अपनी पावर के साथ हमें डराने की कोशिश कर रहे हो। वो सीधा ही जिन बुए की बेइज्जती करने लग गया होता है, जो देखकर वो तुरंत कहता है यू बास्टर्ड, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे से बात करने की। और अपनी उंगली हानसेन की तरफ करता है और कहता है डिस्को, और एक गोल्डन लाइट निकलती है जो सीधा ही हानसेन की बॉडी से जाकर टकराती है, लेकिन हानसेन बड़ी मुश्किल से उसे डॉज करता है और उसके कंधे पर चोट लगती है, जिससे हानसेन के कंधे पर सीधा ही एक खूनी छेद हो गया होता है। जो देखकर तो जिनबुए तुरंत ही पांचों उंगलियां खोलते हुए कहता है डिचका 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 डिचका, और चार पांच गोल्डन लाइट्स एक साथ निकलती है। और अब हानसेन ऑब्वियसली इसे डॉज नहीं कर सकता था। साथ ही जिनबुए का नॉर्मल सा दिखने वाला ये attack two star fighting god Han Sen के लिए पहले से ही काफी ज्यादा पावरफुल था, इसलिए देखते ही देखते उसकी बॉडी में काफी सारे छेद हो गए होते हैं और वो कांपते हुए जमीन पर गिर जाता है। उसकी लाइफ और डेथ कुछ भी कंफर्म नहीं थी। साथ ही नाइन्थ माउंटेन पूरी तरीके से हथियारों की झड़प और एनर्जी ब्लास्ट से भर गया होता है, जिससे पूरा स्पेस कांप रहा होता है और ये ट्रेनिंग प्लेस से फाइटिंग प्लेस में कन्वर्ट हो चुका होता है। और ऐसा लग रहा था कि थोड़ी देर और फाइट हुई तो यह माउंटेन ही पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाएगा। साथ ये देखकर कि हेवनली आर्मी काफी लॉन्ग टाइम से लैंगियान आर्मी को हराने में कैपेबल नहीं थी और ये फाइट कुछ टाइम के अंदर खत्म नहीं होगी। जिनबुए का पेशेंस अब उसकी बॉडी के बाहर आ चुका होता है। वो जियान पर नजर डालता है जो खून से लथपथ था, तो वो अपने हाथ को उठाकर जियान को मारने ही वाला था कि तभी एक आवाज आती है, वाह ओल्ड मैन, मुझे सच में तुम पर गर्व है। और पूरा नाइन्थ माउंटेन कांपने लगता है और लाल हो जाता है। और इसके बाद वाइड ओपन होता है और काफी सारे मेटेरॉइड ऊपर से नीचे गिरने लगते हैं। और इसके बाद रेड ब्लैक आर्मर पहने हुए काफी सारे सोल्जर टिड्डियों के झुंड की तरह पूरे नाइन्थ माउंटेन को कवर कर लेते हैं और एक काफी स्ट्रॉन्ग आवाज आती है और एक फिगर सीधा ही मेटेरॉइड की तरह जिन बुए की तरफ बढ़ रही होती है। और फाइटिंग गॉड अलायंस के अंदर हाई लीडर में से काफी सारे लोग चौंक गए होते हैं और जल्दी ही खड़े हो जाते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं ये दो लोग फिर से लड़ रहे हैं, जाओ स्पेस को स्टेबल करो वरना पूरा नाइन्थ हेवन डिस्ट्रॉय हो जाएगा। और इतना कहने के बाद एक दो फिगर्स वहां से गायब हो जाती है।
दूसरे बीच तरफ इस फाइट ने तो पूरे नाइन्थ हेवन को हिलाकर रख दिया होता है, जिसके बाद वो पर्सन तुरंत ही कहता है बेशर्म ब्लडी बास्टर्ड ओल्ड मैन, अगर तुमने जियो फैंग को छूने की भी हिम्मत की तो मैं निश्चित तौर पर तुमसे पूरी पावर के साथ लड़ूंगा। और ऑब्वियसली जो फिगर यहाँ पे नीचे आई थी वो काओ कोऊ थे, जो फाइटिंग गॉड अलायंस के अंदर डिप्टी लीडर की पोजीशन पर थे, और वो भी डिप्टी लीडर थे और सामने वाला भी डिप्टी लीडर, दोनों के बीच में हमेशा ही फाइट होती रहती थी। साथ ही इस बार तो काओ कोऊ काफी नाराज होते हैं। तभी जिनबुए तुरंत कहता ओह तो एक पागल कुत्ता यहाँ पे आया है। दूसरा भी यहाँ पे दोनों ही आर्मी से एक दूसरे से टकरा चुकी होती है और ऐसा लग रहा था कि ये माउंटेन बस अब खत्म होने वाला है, लेकिन यहाँ पे तभी जब ये जगह डिस्ट्रॉय होने वाली थी, एक के बाद एक काफी सारे डिप्टी लीडर्स वहाँ पे पहुंचते हैं और स्पेस को बचाने के लिए अपने पावर और अटैक्स का यूज करते हैं। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है तुमने उस समय मेरे डिसाइपल को मार डाला और आज फिर तुमने यही गलती की, तुमने लिंग ती, लुओ तियान को भी मार दिया। आई I mean mean, तुम्हारा लुओ तियान चाहे कितना भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, वो केवल जिंदा रहने के लिए उस फॉर्मेशन पर भरोसा करता है। तुम और वो दोनों जिद्दी हो। क्या तुम्हें लगता है कि मैं नहीं जानता कि लुओ तियान की पोजीशन को खतरे में डालने वाले सभी पर्सन को तुम मार देना चाहते हो? ओल्ड मैन, जब तक मैं काओ को अभी भी यहाँ पे हूँ, इसके बारे में सोचो भी मत। और जिनबुए और काओ को एक पल में सैकड़ों राउंड की फाइट कर चुके होते हैं, जिनके अटैक काफी स्ट्रॉन्ग थे, लेकिन उन्होंने अभी तक बैटल स्किल्स का यूज नहीं किया था, बस हाथ पैर मुक्का लात से ही फाइट हो रही थी। जो देखकर जिनबुए तुरंत कहता है ब्लडी डॉग काओ, बकवास मत करो और यहाँ से जाओ, मैं सिर्फ यहाँ उसे अपने साथ शामिल करने के लिए आया था, अगर मैं उसे मारना चाहता तो क्या तुम्हें लगता वो अब तक जिंदा होता? जो देखकर वो तुरंत ही कहता है ब्लडी बास्टर्ड ओल्ड मैन, क्या तुम कहीं उसे अकेली जगह पर मारना नहीं चाहते या लुओ तियान के सपोर्ट के लिए उसे घसीट कर नहीं ले जाना चाहते? क्या आपको लगता है कि मैं आपके घटिया और बुरे तरीकों और फॉर्मेशंस और स्ट्रेटजीज के बारे में नहीं जानता? काओ को तो जिनबुए के लिए धज्जी पे धज्जियां उड़ा रहा होता है और बिल्कुल रिस्पेक्ट नहीं कर रहा होता। जो देखकर जिनबुए भी तुरंत ही कहता है ब्लडी डॉग, अगर तुम लड़ने चाहते हो तो लड़ो, मैं लास्ट तक तुम्हारा साथ दूंगा। और ऐसा कहते हुए उसकी बॉडी से गोल्डन लाइट निकलने लगती है और उसके पीछे हजारों स्टार्स दिखाई देने लगते हैं, जिससे लोगों को ऐसा फील होता है जैसे इनकी पूरी बॉडी स्टार्स ही हो। जो देखकर काओ को के पीछे भी हजारों स्टार्स ही दिखाई देने लगते हैं। साथ ही ये स्टार्स ही बिल्कुल इक्वल लग रहे होते हैं और इनके बीच अगर ये फाइट हुई तो ऑब्वियसली नाइन्थ हेवन तो नहीं बचेगा। आखिरकार जितनी बार भी काओ को और जिनबुए लड़ते हैं तो अलायंस लीडर्स और डिप्टी लीडर्स को आना पड़ता है और उन दोनों को कम से कम सौ डेढ़ सौ सालों तक रिट्रीट में रहने का ऑर्डर देना पड़ता है। जिसके बाद काओ को तुरंत कहता है ज्यादा से ज्यादा सौ सालों तक नजर बंद कर दिया जाएगा, लेकिन मेरी मुट्ठियों में काफी खुजली हो रही है। और ऐसा कहते हुए जिन बुए के पास आकर वो अपने मुट्ठियां भारी पावर के साथ उसकी तरफ बढ़ाने लगता है। इस टाइम पे उसका जो पंच होता है वो जिन बुए के खोपड़े के झोपड़े की तरफ बढ़ रहा होता है, जो देखकर जिन बुए तुरंत ही अपने हाथ से अपने चेहरे को कवर करता है। हालांकि यह अटैक उसके हाथ पे हुआ था, लेकिन ऑब्वियसली जिन बुए की बॉडी स्ट्रांग थी और वो इस अटैक को झेल जाता है। साथ ही दोनों की बॉडी पे किलिंग इंटेंट और घूम रहा होता है। साथ ही काओ काओ के आने के बाद, काओ को के आने के बाद लैंग्यान आर्मी और ज्यादा बढ़ गई थी।
इसीलिए हेवनली आर्मी के सभी लोगों को मार दिया गया था और सभी की नजरें अब हवा में जमकर इन दोनों लोगों द्वारा झगड़ रहे पर्सन्स के ऊपर होती हैं और दोनों की टक्कर की आश्चर्यजनक पावर पर। यहाँ तक इनके नॉर्मल मुट्ठी लात काफी ख-, ब-, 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 वो क्या कहते हैं उसको, फिस्ट और लात, फिस्ट और किक के जो अटैक होते हैं वो काफी खतरनाक होते हैं। जिन बुए तुरंत कहता है काओ को तुम जानबूझकर इस मामले को बड़ा बनाना चाहते हो। जिन बुआ की आंखों में किलिंग इंटेंट और ही था और उसकी बॉडी कांप रही थी, जो देखकर काओ को चिल्लाते हुए कहता है क्या गलत है, आपने यहाँ पे सबसे पहले एक्शन लेने की हिम्मत की, क्या आप मुसीबत से डरते हैं? यही वो चीज़ है जिससे मैं आपसे सबसे ज्यादा नफरत करता हूँ। काओ काओ की आंखों में तो भाई फाइटिंग और अब भरा हुआ होता है। बेशक जिन बुए काओ काओ से नहीं डरते, लेकिन वो फाइटिंग गॉड अलायंस के लीडर को परेशान नहीं करना चाहते थे, वरना दोनों को यहाँ पे सील कर दिया जाएगा। इसलिए वो तुरंत ही कहता है काओ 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 को हालांकि आपकी पावर में सुधार हुआ है, लेकिन आपको ये जानना होगा कि आप अभी मेरे लिए अपोनेंट नहीं हैं अगर हम सीरियस होकर फाइट करते हैं। जो देखकर काओ को तुरंत ही कहता है हाँ ठीक है, तो फिर सीरियस हो जाइए, मैं देखना चाहता हूँ कि आपके अंदर कितना वजन है। और ऐसा कहते हुए काओ को हंसने लगता है, क्योंकि दोनों इक्वली पावरफुल थे, इसीलिए उसने कभी नहीं सोचा था कि वो जिन बुए से हार सकता है। जो देखकर जिन बुए तुरंत कहता है अगर हम फाइट करते हैं तो नाइन्थ हेवन डिस्ट्रॉय हो जाएगा और उसके बाद हमें हजार दस हजार सालों तक के लिए एकांत में कल्टीवेशन के लिए डाल दिया जाएगा। वो ऑब्वियसली जानता था कि काओ को के कारण ये फाइट स्टार्ट हुई तो नाइन्थ हेवन के कारण लीडर टेंशन में आ जाएगा। जो देखकर काओ को तुरंत कहता है ठीक है, क्योंकि आप दया की भीख मांगते हैं मैं आपकी जान बख्श देता हूँ, लेकिन अब से जियोफेंग मेरा है। और ऐसा कहते हुए वो रुक जाते हैं और जिन बुए की तरफ देखते हैं, जो देखकर जिन बुए तुरंत कहता है नहीं। जो देखकर काओ को तुरंत कहता है आप अभी उसे मारना चाहते हैं। उसकी आंखों में स्ट्रिक्ट और आ जाता है। तभी जिन बुए तारीफ करते हुए कहता है इस लड़के का बिहेवियर अच्छा है और टैलेंट भी अच्छा है, जहां तक मुझे पता है ये काफी अलग है। जिन बुए काओ को की तरफ देखते हुए जॉन की तारीफ करता है, जो सुनकर काओ को जो यान की तरफ देखता है जो खून से लथपथ था और काफी सारे घोस्ट सोल्जर्स जॉन को घेरे हुए होते हैं और जिन बुए के कारण जॉन की हालत हुई थी। तभी काओ को तुरंत कहता है क्या कुछ अलग है, और जॉन की बॉडी की जांच करता है जिसमें केवल 2000 स्टार ही थे। जो देखकर वो तुरंत कहती है ये टैलेंट तो काफी एवरेज है, लेकिन इतना अबनॉर्मल क्यों है। हालांकि ये जिन बुए के लिए सिर्फ एक बहाना था, वो फिर भी जॉन को मारना चाहता था। तभी जिन बुए कहता है हाँ, इसीलिए मैं इस बात से एग्री नहीं हूँ कि ये बच्चा आप जैसे किसी इंसान के हाथों बर्बाद हो। जो देखकर काओ को तुरंत ही कहता है डैम इट, क्या तुम अब भी मुझसे लड़ना चाहते हो। खैर इसी के साथ ये एपिसोड अब यहीं पे ऐड करते हैं, क्योंकि ये लोग साले लड़ रहे हैं, तो नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे इनकी लड़ाई का रिजल्ट क्या निकलता है। वैसे भी इनकी रिजल्ट का तो कुछ भी नहीं है, हमको ये देखना है कि जुआन को लेकर कौन जाता है, ठीक है ना। तो bye bye family, good night.